हेलो एवरीवन, मैं हूं Anuradha, a health care professional और आप देख रहे हैं Anuradha Care चैनल। अगर आप अभी प्रेगनेंसी के लिए प्लानिंग कर रहे हैं और कंसीव करने के लिए कोशिश कर रहे हैं तो आपको हर एक प्रेगनेंसी का लक्षण जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जितना जल्दी आप अपने प्रेगनेंसी को प्रेडिक्ट कर सकेंगे उतना ही जल्दी आप इसके लिए तैयार भी हो सकेंगे। प्रेगनेंसी के लक्षण के बारे में मैंने बहुत सारे वीडियो बनाए हैं। इनमें से एक वीडियो मैंने LEG PAIN के बारे में भी बनाया था कि early pregnancy में आपको LEG PAIN क्यों होता है और ये कब से शुरू होता है। तो ये जो वीडियो था आप लोगों ने बहुत पसंद किया था और ये जो LEG PAIN है उसके बारे में आप लोगों ने बहुत सारा सवाल भी पूछे हैं। सो, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि early pregnancy में LEG PAIN क्यों होता है, ये नॉर्मल है या फिर नहीं, और साथ ही साथ हम ये भी जानेंगे कि प्रेगनेंसी के दौरान अगर आपको LEG PAIN होता है तो आप इसे कैसे डील कर सकेंगे और इसका निदान भी क्या है। वीडियो बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है और सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला भी, तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। अगर अभी तक आपने Anuradha Care चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर चैनल में नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को भी हिट कीजिए ताकि प्रेगनेंसी रिलेटेड हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। पहले हम जानते हैं कि early pregnancy में आपको LEG PAIN या फिर लेग क्रैम्प या फिर पैरों में ऐंठन क्यों होता है। सो, जब एक महिला कंसीव कर लेता है, यानी कि जब उनका इम्प्लांटेशन सक्सेसफुल हो जाता है और जो फर्टिलाइज्ड एम्ब्रियो है वो यूटेरस के वाल पर चिपक जाता है, उसके बाद ही एक महिला के शरीर में बहुत ज़्यादा हार्मोनल चेंजेस होते हैं। सो ये हार्मोनल चेंजेस के वजह से भी आपको पैरों में ऐंठन या फिर लेग क्रैम्प्स या फिर LEG PAIN हो सकता है। पीरियड आने से पहले भी आपको LEG PAIN या फिर लेग क्रैम्पिंग महसूस होते हैं, लेकिन प्रेगनेंसी का जो LEG PAIN या फिर लेग क्रैम्पिंग है वो थोड़ा अलग टाइप का होता है। सो आइए हम जानते हैं कि इसके पीछे एग्जैक्टली क्या कारण है। जब बच्चा यूटरस में आ जाता है तो आपका शरीर पूरे तेज़ी से काम करने लगता है उस बच्चे को सपोर्ट करने के लिए, उस बच्चे की ग्रोथ के लिए और साथ ही साथ उसके नरिशमेंट के लिए। इसीलिए आपका शरीर का जो पूरा ब्लड सर्कुलेशन है वो उसमें थोड़ा चेंजेस आता है, क्योंकि पूरा ब्लड फ्लो यूटरस के डायरेक्टेड ही होता है, यानी कि पूरा जो ब्लड फ्लो है वो यूटरस की तरफ ही जाता है ताकि वो बच्चे को सपोर्ट कर सके, बच्चे को ग्रोथ और डेवलपमेंट में मदद कर सके। तो आपके पैरों में जितने भी सारे आर्टरीज है और वेन्स है जो कि ब्लड सर्कुलेशन में मदद करते हैं, उनका जो सर्कुलेशन है उनमें से भी थोड़ा बहुत चेंजेस आता है। सो इसीलिए भी आपको LEG PAIN या फिर लेग क्रैम्पिंग महसूस हो सकता है। इसके अलावा बहुत सारे एक्सपर्ट की माने तो और भी एक कारण हो सकता है LEG PAIN या फिर लेग क्रैम्पिंग के वजह से। पहले तिमाही में क्या होता है कि, कि बच्चे का पूरा डेवलपमेंट होता है, यानी कि बच्चा पूरा विकसित होता है, उसका नाखून, उसका बाल, उसका हड्डी ये सारे बनते हैं, जिसमें कि कैल्शियम एक मेजर रोल प्ले करता है। तो आप जितना अमाउंट का कैल्शियम इनटेक करते हैं उसमें से एक मेजर पोर्शन कैल्शियम आपके बच्चे के विकास में खर्च हो जाता है। सो कैल्शियम के डेफिशिएंसी के वजह से भी आपको लेग में पेन या फिर क्रैम्पिंग या फिर ऐंठन महसूस हो सकता है। पहले तिमाही के अलावा तीसरी तिमाही पे भी आपको LEG PAIN या फिर जो क्रैम्पिंग्स होता है या फिर जो पैरों में जो ऐंठन होता है वो भी सीवियर हो सकता है।
क्योंकि इस समय बच्चे का वजन बढ़ता है और साथ ही साथ बच्चे का जो सिर है वो नीचे तक तरफ हो जाता है। सो इसीलिए आपके पेल्विक एरिया में प्रेशर भी आता है और साथ ही साथ बच्चे के वजन के वजह से आपका जो ब्लड सर्कुलेशन है उसका भी डायरेक्शन चेंजेस हो जाता है। तो लास्ट तिमाही में भी यानी कि थर्ड टाइम सेमेस्टर भी आपको leg pain या फिर लेग क्रैम्पिंग महसूस हो सकता है। और ये जो leg pain या फिर जो क्रैम्प या फिर पैरों में जो ऐंठन होता है, ये एक नॉर्मल सिम्टम या साइन होता है प्रेगनेंसी का। लगभग 50 से 60 परसेंट महिलाओं को ये leg pain या फिर क्रैम्पिंग या फिर पैरों में ऐंठन होता है। अगर आपने कंसीव किया है तो आपको leg pain या फिर लेग क्रैम्प या फिर पैरों में ऐंठन कब से महसूस होना शुरू हो सकता है? देखिए फ्रेंड्स, कंसीव करने के एक या दो हफ्ते के बाद आपको पैरों में ऐंठन महसूस हो सकता है, लेकिन सिर्फ पैरों की ऐंठन से या फिर लेग क्रैम्प से आप ये कंफर्म नहीं कर सकते हैं कि आपने कंसीव किया है या फिर नहीं। पैरों की ऐंठन के साथ साथ अगर आपको प्रेगनेंसी के दूसरे सारे लक्षण भी नज़र आ रहे हैं और आपका पीरियड मिस हो जाता है तो इसके बाद अगर आप Pregnancy TEST करते हैं तो आपका Pregnancy TEST पॉजिटिव आने का चांसेस रहता है। आइए हम जानते हैं कि early pregnancy में अगर आपको leg pain, क्रैम्प्स या फिर पैरों में ऐंठन महसूस हो रहा है तो आप इसे कैसे डील कर सकते हैं। पहले तो आपको बहुत अमाउंट में पानी पीना चाहिए, आपको हमेशा ही हाइड्रेट रहना चाहिए। इसके अलावा आप अपने भोजन में कैल्शियम रिच फूड भी शामिल करें, जैसे कि मिल्क और डेयरी प्रोडक्ट्स जैसे कि दूध, दही, चीज़, ये सब। जब आपका प्रेगनेंसी कंफर्म हो जाता है और आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो फर्स्ट विजिट में ही डॉक्टर आपको कुछ कैल्शियम का सप्लीमेंट भी देते हैं। तो ये जो कैल्शियम का सप्लीमेंट है वो भी आपको सही समय पर लेना चाहिए। इसके साथ साथ आपको सुबह की जो धूप होता है उसमें 10 मिनट आपने आपको एक्सपोजर भी देना चाहिए, क्योंकि सुबह का धूप में विटामिन डी होता है तो ये भी आपको हेल्प करेगा leg pain या फिर लेग क्रैम्प से आराम दिलाने में। इसके साथ साथ आप हीटिंग पैड का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन कभी भी leg pain या फिर लेग क्रैम्पिंग या फिर पैरों में ऐंठन से निजात पाने के लिए आप पेन किलर का यूज़ ना कीजिए। इसके अलावा इस प्रॉब्लम को डील करने के लिए आपको अपने पोस्चर में भी थोड़ा बहुत चेंजेस लाना होगा। अगर आप बैठते हैं तो अपना लेग को क्रॉस करके ना बैठिए। अगर आप काम कर रहे हैं तो बहुत देर तक खड़े मत होइए और बहुत देर तक एक ही पोजीशन पे, एक ही पोस्चर पे भी मत बैठिए। कुछ कुछ टाइम इंटरवल के बाद आप अपना जो पोस्चर है उसे चेंज कीजिए। अगर आप लंबे समय तक खड़े हैं तो बैठिए, अगर आप बहुत समय से बैठे हैं तो थोड़ा खड़े होइए। एक ही जगह पर बहुत समय तक ना बैठिए या फिर एक ही जगह पर बहुत समय तक ना खड़े हुए। कभी कभी early pregnancy में ये जो पैरों का ऐंठन होता है वो मिसकैरेज का भी संकेत हो सकता है। अगर आपको पैरों का ऐंठन बहुत तेज़ हो रहा है और इसके साथ साथ आपको ब्लीडिंग हो रहा है या फिर फीवर हो रहा है। अगर आपका पैरों का ऐंठन का इंटेंसिटी बहुत तेज़ है और पैरों के ऐंठन के साथ साथ आपको ब्राउन या फिर रेड कलर का स्पॉटिंग या फिर ब्लीडिंग शुरू हो गया है तो बिना देरी किए आप अपने डॉक्टर को ज़रूर कंसल्ट करना चाहिए। सो, मैं उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर फिर भी आपके मन में कोई भी डाउट है तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा। सो, और एक नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ फिर मिलती हूँ। तब तक के लिए stay healthy and stay happy.